साथियों, मैं निवेदिता आपका JAN संघर्ष चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और तीन दिन आपके बीच कुछ स्वास्थ्य के चलते नहीं आ पाए, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। और आज हम बातचीत करेंगे।
भारत में लगातार कोरोना के बढ़ते मामलों के साथ साथ अब एक नई बीमारी ने भी भारत में अपनी जगह बना ली है, जिसका नाम है ब्लैक फंगस। इसको काली फफूंद भी कहा जाता है। कोरोना के मरीजों में ब्लैक फंगस पहली लहर के मुकाबले दूसरी लहर में तेज़ी से फैलता जा रहा है। मेडिकल टर्म में इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है म्यूकोरमाइकोसिस। ये फंगस आँख, नाक, चेहरे, फेफड़ों व बाद में दिमाग तक असर कर रही है। वक्त पर इलाज न मिलने व मरीजों द्वारा सही वक्त पर न पहुँचा पाने पर यह इतनी बढ़ सकती है कि अंतिम विकल्प सर्जरी ही रह जाता है। सर्जरी आखिरी विकल्प क्यों है? क्योंकि इसमें शरीर के अंग खत्म होने लगते हैं, खराब होने लगते हैं, जिनको शरीर से वक्त पर अलग करना पड़ता है। अलग न करने पर ये पूरे शरीर को प्रभावित कर सकती है, साथ ही साथ मनुष्य की मृत्यु भी हो सकती है। यह मामले गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में देखे जा रहे हैं। साथ ही साथ अन्य राज्यों में भी यह भारत में अपनी जगह बना रही है। ये शरीर में अपनी जगह नाक या मुँह के ज़रिए मिट्टी के संपर्क में या खून के ज़रिए मानव के शरीर में आ रहा है, जिससे अंगों को नष्ट कर मनुष्य तक को ख़त्म कर सकती है। लेकिन वक्त पर इलाज करवाने से अंगों को भी बचाया जा सकता है, साथ ही साथ मनुष्य के शरीर को बचाकर मनुष्य तक को बचाया जा सकता है। यह फंगस ज़्यादातर डायबिटीज़ के मरीज़ों को हो रही है।
एम्स के निदेशक डॉक्टर गुलेरिया कहते हैं कि एस्ट्रॉइड का ज़्यादा सेवन करने से ब्लैक फंगस के चांसेस बढ़ जाते हैं। साथ ही साथ डायबिटीज़ पेशेंट्स को ब्लैक फंगस होने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। अभी तक ब्लैक फंगस के 500 से ज़्यादा मामले पूरे भारत में देखे जा रहे हैं और डॉक्टर गुलेरिया ये भी कहते हैं कि आमतौर पर आम लोगों में ब्लैक फंगस नहीं पाया जाता, लेकिन जो कोरोना से पीड़ित लोग हैं उनमें ब्लैक फंगस के होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। उससे उनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, जिससे ब्लैक फंगस जल्दी से उनकी बॉडी को हार्म कर सकता है। अब सवाल ये है कि सरकार लगातार यह जानते हुए कि देश के अंदर बड़ी-बड़ी बीमारियाँ तक अपनी जगह बना रही हैं, जनता को बहुत ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ रहा है, वह अपने परिजनों तक को खोना पड़ रहा है, इस पर सरकार क्या निर्णय लेती है, हम सभी को सोच विचार करने की ज़रूरत है।
अगर आपको किसी भी तरीके का इन्फेक्शन अपने शरीर में महसूस होता है तो आप जल्द से जल्द अपने डॉक्टर्स, स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स को कंसल्ट कर सकते हैं, जिससे वक्त पर ये जांचा जा सके कि क्या ये ब्लैक फंगस तो नहीं है। अगर ये ब्लैक फंगस होता है तो आपको सही समय पर सही ट्रीटमेंट दिया जा सकता है। इसी के साथ आप अपने को स्वस्थ रखें व बीमारियों से सावधान रहें, अपने परिवार का पूरा ध्यान रखें। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब व शेयर करना ना भूलें।